श्री गौर्या सकलार्थदं निज पादं भोजेन मुक्तिप्रदं प्रौढं विघ्नवनं हरन्तं नघं श्रीढुण्ढटुण्डासिना वंदे चर्म कपालकोप करण्ये वैराग्यं सौख्यात् पर नास्तीति प्रदिशन्तमन् विदूरं श्रीकाशीकेश शिवम। जब कोई भक्त भगवान शंकर की उपासना संसारिक कामनाओं की पूर्ति के लिए करता है, तब भगवान शंकर उसकी समस्त कामनाओं को श्री गौरी जी के माध्यम से पूर्ण कर देते हैं। यदि कोई मोक्ष की इच्छा से उपासना करता है, उसको अपने चरणों में शरण में लेते हैं, और जो विघ्न निवारण के लिए शिव जी की उपासना करता है, उसके विघ्नों को श्री गणेश जी महाराज के द्वारा निवृत्त करा देते हैं। वस्त्रों के स्थान पर केवल बाघंबर और पात्रों के स्थान पर कपाल धारण करने वाले भगवान शंकर का यह वेश संकेत देता है कि वैराग्य से अधिक सुख कहीं भी नहीं है। ऐसे श्री काशीनाथ की मैं वंदना करता हूँ। शिव जी का नैवेद्य नहीं खाना चाहिए, ऐसा कहना सर्वथा भ्रम मात्र ही है। रोगं हरति निर्माल्य शोकं तु चरणोदकम् अशेष पातक हन्ति शंभो नैवेद्य भक्षणम्। दृष्ट्वापि शिव नैवेद्य यानि पापानि दूरतः भक्ते तु शिव नैवेद्ये पुण्यान्ययान्ति कोटिशः। शिवदीक्षान्वितो भक्तो महाप्रसाद संज्ञतम सर्वेषामपि लिंगानां नैवेद्यं भक्षयेत् शुभम्। शिव का निर्माल्य अर्थात प्रसाद रोग को नष्ट करता है, शरणादक शोक को नष्ट करता है और शिव जी के नैवेद्य भक्षण संपूर्ण पापों को नष्ट करता है।
शिव जी नैवेद्य को देखकर ही पाप दूर चले जाते हैं और शिव जी के नैवेद्य खाने से तो करोड़ों पुण्य आ जाते हैं। शिव जी के दीक्षा से युक्त अर्थात जिसने शंकर जी की, शिव की दीक्षा ली हुई है, ऐसे भक्त सारे ही लिंगों के नैवेद्य को खाने का अधिकारी है, क्योंकि वह नैवेद्य शिव भक्त के लिए महाप्रसाद एवं शुभ दायक होता है। शिव का प्रसाद किसे नहीं खाना चाहिए? अन्य दीक्षायुत नृणाम शिव भक्तिरतात्मनां चंडाधिकारो यात्रास्ति तद्भोक्तव्यम। शिव जी के भिन्न दूसरे देवताओं की दीक्षा वाले हैं और शिव जी की भक्ति में भी जिनका मन लगा हुआ है, ऐसे शिव भक्तों को उस शिव नैवेद्य को नहीं खाना चाहिए जहाँ चंड का अधिकार होता है। अर्थात जहाँ चंड का अधिकार नहीं होता उसे खाने में कोई दोष नहीं है। चंड कौन है? चंड शिव जी के एक गण का नाम है। अब यह बताते हैं कि चंड का अधिकार कहाँ नहीं होता। वाणलिंगे च लौहे च सिद्धलिंगे स्वयंभुवे प्रतिमासु च सर्वासु न चंडो अधिकृतो भवेत्। नर्मदेश्वर अर्थात नर्मदा से निकले हुए शिवलिंग, स्वर्णलिंग, किसी सिद्ध पुरुष द्वारा स्थापित लिंग, स्वयं प्रकट होने वाले लिंग में तथा शिव जी की संपूर्ण प्रतिमाओं में चंड का अधिकार नहीं होता है। अतः इन पर चढ़े हुए प्रसाद को प्रत्येक शिव भक्त खा सकता है। जिन लिंगों में चंड का अधिकार है वहाँ भी यह व्यवस्था है।
लिंगोपरि च यद्द्रव्यं तद्ग्राह्य मुनीश्वरः सुपवित्रं च तज्जेज्ञं यल्लिंग स्पर्शवात्।
शिवलिंग के ऊपर जो द्रव्य चढ़ा दिया जाता है उसे ग्रहण नहीं करना चाहिए और जो द्रव्य प्रसाद लिंग स्पर्श से बाहर होता है अर्थात शिवलिंग के समीप में रखकर जो नैवेद्य अर्पण किया जाता है, भोग लगाया जाता है, उसको विशेष रूप से पवित्र जानना चाहिए। अतः ऐसे प्रसाद को सब ग्रहण कर सकते हैं।